Hello my YouTube family, स्वागत करती हूँ आप सभी का मैं अपने यूट्यूब चैनल पर। तो आज मैं आप लोगों के साथ kathal ki recipe share कर रही हूँ, जिसे मैंने बिल्कुल मटन के जैसे बनाया है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर घर में बनाइए, यकीन मानिए आप इसे दोबारा ज़रूर ट्राई करेंगे क्योंकि ये इतनी टेस्टी लगती है खाने में। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1kg kathal लिया है, जिसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। और यहाँ पे ऑयल को मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया है। तो यहाँ पे हाई फ्लेम को ऑयल को अच्छे से गर्म कर ले, उसके बाद हम इसमें kathal को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे एक एक करके सारे kathal हम ऑयल में डालेंगे और यहाँ पे हम डार्क कलर होने तक kathal को अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे लो टू मीडियम फ्लेम पे kathal को फ्राई करें। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद kathal डालने के बाद गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर दें और उसके बाद kathal को उसमें फ्राई करें, जिससे कि kathal जो है वो अच्छे से फ्राई हो इसमें। तो यहाँ पे kathal जो अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं निकाल लेंगे और बाकी बची हुई kathal को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और अब हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो एक कढ़ाई में सरसों की तेल लेंगे, तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम उसमें tejpat डालेंगे, कुछ खड़े गरम मसाले जो आपके पास हो वो यूज़ कर सकते हैं, नहीं है तो यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं। साबुत जीरा डालेंगे, इन सभी को हम यहाँ पे ब्राउन होने देंगे। उसके बाद हम इसमें एकदम महीन चॉप की हुई प्याज डालेंगे। तो यहाँ पे प्याज की क्वांटिटी मैंने थोड़ी ज़्यादा ली है क्योंकि मैंने आज इसे मटन स्टाइल बनाया है। तो यहाँ पे एकदम महीन चॉप कर ले प्याज को। उसके बाद हम इसमें लाल मिर्च डालेंगे। तो पहले ही तेल में मैंने लाल मिर्च नहीं डाला क्योंकि ग्रेवी में अगर मिर्ची जो है जल जाएगी तो ग्रेवी की टेस्ट है वो ख़राब हो जाती है। तो इसीलिए आप प्याज के बाद ही मिर्च डालें। इसे गोल्डन होने तक प्याज को हम पकने देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज जो है वो अच्छे से गोल्डन हो चुकी है। तो यहाँ पे मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, बिल्कुल इसी कलर का होने तक प्याज को हमें पकाना है। तो अब हम इसमें अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे। तो 2 बड़ी चम्मच मैं यहाँ पे अदरक लहसुन की पेस्ट डालूँगी। हाई फ्लेम पे इसे हम 2 मिनट पकाएंगे। तो कंटिन्यू चलाते हुए पकाएं, नहीं तो ये कढ़ाई से चिपक जाती है। तो 2 मिनट के बाद हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे कलर के हिसाब से haldi powder डालिए, 1 छोटी चम्मच dhaniya powder डालेंगे। यहाँ पे 1 छोटी चम्मच mirchi powder डालें, ज़्यादा mirchi powder यहाँ पे यूज़ ना करें। आधी छोटी चम्मच jeera powder, स्वाद अनुसार नमक और मेन जो मसाला है वो है chicken masala, तो इसे 2 छोटी चम्मच डालेंगे। ये, ये पूरी वेज मसाला है, इसे आप बिल्कुल आसानी से डाल सकते हैं। और कलर के हिसाब से, कलर के लिए मैंने यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाली है, इसकी कोई टेस्ट नहीं होती है, तो अगर आपके पास ना हो तो इसे स्किप कर दें। थोड़ा सा मसाले के साथ पानी डाल के अच्छे से मिक्स करके यहाँ पे ऑयल सेपरेट होने तक मसाले को हम पकने देंगे।
तो यहाँ पे चार से पाँच मिनट लगे हैं मसाले को पकाने में। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मसाले को कम से कम चार से पाँच मिनट पकाएं, जब तक कि मसाले जो है वो ऑयल ना छोड़ दे। तो यहाँ पे आप नीचे से देख सकते हैं कि ऑयल जो है वो छोड़ चुकी है, मतलब मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हम यहाँ पे इसमें फ्राई किए हुए कटहल ऐड कर देंगे। अच्छे से हम यहाँ पे इसे मिक्स करने के बाद इसे हाई फ्लेम पे हम एक से दो मिनट पकाएंगे ताकि कटहल जो है वो मसाले के साथ अच्छे से पके। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं। तो सारी चीज़ों को हम कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग पूछेंगे कि हम इसे कुकर में भी तो बना सकते हैं, लेकिन जो कुकर में है ना, जब हम मसाले भूनते हैं तो वो मसाले कुकर से बहुत चिपकते हैं। तो इसीलिए इसे कढ़ाई में ही मसाले को पकाएं और थोड़ा सा कढ़ाई में पानी डाल के जो मसाले लगे हुए हैं उसे भी क्लीन करके डाल देंगे। और इसमें इतना पानी डालेंगे जितने में कि कटहल जो है वो अच्छे से पानी में डिप हो जाए। तो यहाँ पे थोड़ा सा garam masala powder डालेंगे और अच्छे से मिक्स करके यहाँ पे हम लीड लगा देंगे कुकर की। और हाई फ्लेम पे हम इसे तब तक पहले पकाएंगे जब तक कि इसमें एक विसल ना आ जाए। तो एक विसल आने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे एक विसल आ चुकी है। तो गैस की फ्लेम को हम पूरी तरीके से लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसे पंद्रह से बीस मिनट पकाएंगे, क्योंकि मैंने कटहल को बॉयल नहीं किया है तो इसे पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे पकने में। तो यहाँ पे पंद्रह से बीस मिनट के बाद मैंने कुकर को यहाँ पे गैस को ऑफ़ कर दिया था और जब ठंडा हो जाए उसके बाद मैंने इसे चेक किया तो यहाँ पे कटहल जो है वो अच्छे से पक चुकी है, आप देख सकते हैं। तो एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे आपको देख के ही पता लग रहा होगा कि बिल्कुल मटन जैसी kathal ki sabji बनेगी। तो आप सभी इसे ज़रूर एक बार घर में ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। अभी तक अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.